डरा के रखते हैं बिल्कुल। जब फ़ोन पे बात होती है ऐसे बोलते हैं आँसू तक निकालना टीचर वहाँ के।
अच्छा। अच्छा जी। अच्छा क्या कहते हैं दोबारा बता।
ऐसे बोलते हैं कि घर पर कुछ भी बताया तो जान से मार देंगे तेरे को।
अच्छा। अभी हम युवान के पिताजी हैं, इनसे बात करना चाहेंगे। एक नरवाना के अंदर ये जो घटना घटी है, कहीं ना कहीं शर्मसार करने वाली घटना, गुरु और शिष्य का जो रिश्ता है कहीं ना कहीं संशय के घेरे में आ चुका है। एक गुरु और शिष्य का जो नाता होता है माता पिता से भी बढ़कर बड़ा नाता होता है, और माता पिता अपने बच्चे को इसी विश्वास पर छोड़ते हैं कि उनका भविष्य बनेगा वहाँ पर, लेकिन कहीं ना कहीं आज वो जो रिश्ता है कहीं ना कहीं संशय के घेरे में है। आइए जानते हैं क्या कुछ मामला है। एक छोटा सा बच्चा जो नौ साल का युवान, जिसके साथ बड़ी बेरहमी से मारपीट की गई है, उनके माता पिता से पूरी बात जानते हैं क्या कुछ मामला है और क्या कुछ बच्चा वहाँ अकेडमी में करता था। सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
हर्ष मोर एडवोकेट।
अच्छा जी, तो सर ये जो आपका लड़का है युवान, आपके दो लड़के हैं सर?
और हाँ जी, एक छोटा है तीन साल का, ये बड़ा नौ साल का।
तो तो जो एकेडमी में कब एडमिशन करवाया, किस चीज़ के लिए एडमिशन करवाया, कौन सी एकेडमी थी, ये सब बताओ सर।
ये रॉयल डिफेंस एकेडमी है जींद में।
रॉयल डिफेंस एकेडमी जींद।
और पच्चीस तीन को मैंने इसको वहाँ एडमिशन करवाया था, आर्मी स्कूल और सैनिक स्कूल की एडमिशन में तैयारी के लिए।
तैयारी के लिए।
जी। और आज जैसा कि आप कह रहे हैं, इन अकेडमियों में भविष्य बनाने की परिजन सोचते हैं अपने बच्चों का।
हम्म,
मेरा बच्चा वहाँ एक महीना पाँच दिन रहा।
हम्म,
इस दौरान मेरे बच्चे का सात किलो तो वेट टूट गया।
अच्छा जी।
मानसिक प्रेशर इतना हो गया, जो यहाँ खेलता कूदता फिरता था सारा दिन, कब तीन दिन हो गए इसको घर आए हुए, ना किसी से बोलता, ना ढंग से खाता, ना पीता।
हाँ। हाँ।
शारीरिक चोट और मानसिक चोट और आर्थिक चोट तो है ही।
तो आप सर इनसे बात नहीं करते थे, जैसे फ़ोन वगैरह पे बात की तो होती थी?
फ़ोन पे वो दो या तीन मिनट बात करवाते थे
अच्छा, अपने फ़ोन से करवाते थे वो?
इतवार के ही दिन बस।
अच्छा अच्छा।
मैक्सिमम पाँच मिनट बात करवाते थे वो। और एक दो बार तो क्या हुआ, ये पाँच मिनट तो रोता ही रहा और फिर बाद में बोलते हैं कि नहीं जी ठीक है, इसका मन लग गया है, बढ़िया है, अच्छा है। एक दफ़ा तो इतना जुल्म हुआ, बाईस तारीख शुक्रवार को, बाईस चार शुक्रवार के दिन इसकी दिन में पिटाई की इसी तरीके से जैसे कि तीस तारीख को की।
अच्छा जी।
और शुक्रवार को पिटाई खा के अपने शनिवार को ये जैसा कि बेटे ने बताया, सारी रात नींद नहीं आई, ना इतवार को आई, ना सोमवार को आई, और ना ही उन्होंने कोई मल्लम पट्टी का इंतज़ाम किया बच्चे के लिए। ये दर्द से तीन चार दिन कराता रहा।
इस दौरान इतवार को मैं दिन में मेरे छोटे बेटे को लेके इससे मिलने गया, चौबीस तारीख इतवार को। तब भी ये मेरे को बता नहीं सका कि पापा मेरी पिटाई कर रखी है, इतना डरा हुआ था। ये बात अब इसने जब तीस तारीख को मैं अचानक अकेडमी में चला गया, अकेडमी संचालक को बिना नोटिस दिए,
अच्छा जी। अच्छा जी।
और कुदरती क्या हुआ, ये सामने गेट खोलते ही मेरे को मिल भी गया अकेडमी गेट पे ही।
अच्छा।
तो फिर शाम को मैं इसको लेके घर की तरफ आया, रास्ता में एक घंटा मेरा सफ़र में भी लग गया। इसने कुछ नहीं बताया, गुमसुम चुपचाप घर आ गया। घर इसने खाना पीना खाया और हल्का फुल्का कुछ ना किसी से बात करी। रात को सोते वक्त इसकी मम्मी कपड़े बदलने लगी तो पहले तो ये छुपाने की कोशिश करी इसने, ये अपने सारे चोटों के निशान, परंतु फिर देखा तो इसका तो सारा ही, ये देखिए आपको मैं दिखाऊंगा, आज तो कम है निशान, तब तो इसके दोनों पैरों पे आज भी, आज भी, आज भी यहाँ से लेकर ऊपर,
अच्छा। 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 ओहो ओहो। ये देखो ये। ये हाँ।
यहाँ है, यहाँ से लेकर और यहाँ नीचे तक, और परली टांग पे भी कम है।
अच्छा जी। अच्छा अच्छा।
उस कसाई ने एक ही टांग को ज़्यादा हिट किया है प्लास्टिक के पाइप से, प्लास्टिक के पाइप से मारता ही रहा, मारता ही रहा।
अच्छा जी। प्लास्टिक की पाइप से।
छोटे से बच्चे की कितनी कोमल जगह है ये, आ, आ, बड़े के भी बड़े बड़े
हाँ। ये तो सर कैदियों से भी जो कैद 302 वो करते हैं ना कैदी उन उन वो वैसी सजा दे रखी है इसको तो।
जी बिल्कुल। कल एसपी साहब ने भी देखा था इसको, एसपी साहब ने भी साइड में खड़े एक इंस्पेक्टर से पूछा, सीआईए वगैरह में भी नहीं होता इतना टॉर्चर, तो उन्होंने मानना है, हैं, उन्होंने भी मानना है कि जो बड़े बड़े क्राइम करते हैं कई बार उनसे भी कुछ बुलवाना पड़ जाता है, हम उनके साथ भी इतना बुरा व्यवहार नहीं करते आज के माहौल के अनुसार।
हाँ।
परंतु उस व्यक्ति ने इस बच्चे को जिस तरीके से मारा है, आज नहीं तो कल परमात्मा के घर देर है, अंधेर नहीं है। मेरी तो यही कामना है परमात्मा से।
सर वो पता चला टीचर कौन था क्या पढ़ाता था कैसे?
वो टीचर विवेक नामक टीचर है, रोहतक का रहने वाला है और मैथ का अध्यापक है जी।
हाँ। अच्छा जी।
इनको मैथ पढ़ाता था। बाईस तारीख को तो एक क्या मैथ का सवाल पूछा था उसने।
अरे बेटे से पूछ आजा बेटा इधर आओ। अच्छा बेटा तेरे साथ ये मारपीट आई हुई है कैसे हुई है क्यों हुई है ये मेरे को बता दे बस।
बाईस तारीख वाले दिन तो एक में से मैथ का सम पूछा था, उसका जवाब मेरे से गलत हो गया इसलिए।
अच्छा अच्छा गलत हो गया बेटा अच्छा।
फिर तीस तारीख
फिर उसमें उसमें क्या मारा था आपको?
उसमें भी पाइप मारी।
इसी जगह मारी मारी थी।
हाँ।
अच्छा अच्छा। अच्छा ये जैसे तेरे साथ मार पिटाई की है और बच्चों को भी पीटते हैं ऐसे?
हाँ।
अच्छा वो भी ऐसे रोते रहते हैं?
अच्छा और बोलो और बोलो बेटा, फिर क्या आगे क्या हुआ?
फिर तीस तारीख को सुबह दो बच्चे नए आए थे, वो दोनों भाई थे।
हाँ। हाँ।
वो दोनों मेरे बेड पे आ गए, हम तीन खेलने लग गए बेड पे।
अच्छा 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 बेटा।
उन दोनों में से एक गिर गया खेलते खेलते।
अच्छा अच्छा।
इसलिए सर ने सर ने सोचा कि मैं मैं, हमने धक्का दिया उसको और वो खेलते खेलते गिर गया, इसलिए मेरे मारे।
अच्छा आपने धक्का दिया। अच्छा अच्छा बेटा। इसने आपके मारे। तो आपको कपड़े उतार के मारा गया बेटा आपको?
नहीं।
अच्छा ऐसे मारे थे?
हाँ।
या कितनी देर तक मारता रहा?
दस पंद्रह मिनट तक लगा था।
अच्छा खड़े खड़े मारे या लटा के मारा था बेटा?
खड़े खड़े।
अच्छा अच्छा। फिर और बच्चे भी आए वो छुटाने के लिए? कोई आया? कोई टीचर वगैरह कोई आया हो?
नहीं।
नहीं आया। अच्छा और बच्चों के साथ भी मार पिटाई होती है वहाँ?
हाँ।
कैसा माहौल है बेटा वहाँ?
डरा के रखते हैं बिल्कुल। जब फ़ोन पे बात होती है ऐसे बोलते हैं आँसू तक निकालना ना कोई बात बतानी वरना मार देंगे तेरे को।
अच्छा। अच्छा जी। अच्छा कौन कहता है बेटा?
टीचर वहाँ के।
अच्छा क्या कहते हैं दोबारा बता।
ऐसे बोलते हैं कि घर पर कुछ भी बताया तो जान से मार देंगे तेरे को।
अच्छा। ये देख सकते हैं भाई जो सच्चाई है युवान है ये लड़का जो मात्र नौ साल का है और छोटा सा बच्चा है। अब ये बच्चा परिवार के लोगों ने वहाँ सैनिक की तैयारी के लिए वहाँ पर भेजा हुआ था। रॉयल एकेडमी है जो जींद वहाँ पर भेजा हुआ था और इसकी मार कुट देख सकते हैं आप कितनी बेरहमी से इसको पीटा गया है। और बात कुछ भी को नहीं, बात ये थी भाई दो बच्चे खेल रहे थे, अचानक वो गिर गया और फिर इतनी बुरी तरह से मारना तो बिल्कुल गलत है। आपने देखा होगा कि जो जो मर्डर वगैरह कर देते हैं कैदी, उनको भी इतनी बेरहमी से नहीं पीटा जाता जितनी बेरहमी से इस बच्चे को पीटा गया है। और क्या धमकी दी गई इस बच्चे को, इसके इसने खुद बताई है कि अगर तुमने कुछ बात बताई अपने माता पिता को तो तुम्हें जान से मार दिया जाएगा। तो ये रॉयल एकेडमी भाई क्या है क्या नहीं, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा भाई ये पढ़ाई का कोई शिक्षण संस्थान है या फिर जेल है क्या है, मेरे को तो मेरी समझ से बाहर है। सर से ही जान लेते हैं, वकील है। ये मेरे को तो समझ में नहीं आया बच्चे के साथ इस प्रकार से क्या शिक्षण संस्थान हो सकते हैं इस प्रकार से।
नहीं, ये मेरे ख्याल किसी एंगल से वो शिक्षण संस्थान नहीं लगा। मेरी भी मती मारी गई थी, मैं भी किसी के बहकावे में आके मेरे बेटे को वहाँ छोड़ आया। मैं तो आपके चैनल के माध्यम से अपने आसपास के लोगों से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करूँगा कि अपने बच्चों को जिसके भी हैं वहाँ चालीस पचास बच्चे हैं वहाँ से निकाल लें, कहीं और अपनी घर तैयारी करा ले, कहीं और अच्छी जगह बहुत हैं। उस कसाई वाड़े से, कसाई खाना ही कहूँगा मैं तो उसको। जैसा कि बेटे ने बताया, बहुत से बच्चे ने सब सिर्फ यही कहा है कि भैया ये तो जेल है, तो हम तो फंसे ही हुए थे, तू क्यों आ गया यहाँ। इस तरह जी जी।
छोटे छोटे बच्चे भी इस प्रकार की बात करते हैं जिनको पता नहीं भाई जेल क्या होती है, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा भाई मतलब कैद हो जाते हैं तो जेल उनको ही पता है, छोटी छोटी जैसे फ़िल्में देख लेते हैं।
हाँ। जैसे कि जेल मैनुअल के अनुसार भी हफ्ते में एक बार कैदी को अपने पाँच सात नंबर देने होते हैं परिजनों के, उनमें से किसी के साथ पाँच मिनट सात मिनट बात करने का अधिकार है, जैसी वो चाहे बात करने। उनके ऊपर किसी का कोई दबाव नहीं होता कि आप किसी भी परिजन से बात कर सकते हो, परंतु इनको तो इतना दबाव है कि हमारे सामने बात करनी है, कुछ यहाँ की कुछ बतानी नहीं। जब इतने छोटे बच्चे, कोई छोटा बच्चा बोल रहा आपके सामने, परमात्मा का रूप है, झूठ नहीं बोलेगा। क्या कहा है आपके सामने? जान से मारने की धमकी दी है इन जल्लादों ने। अगर यहाँ की कोई बात बता दी घर तो जान से मारने। मेरा तो इत्तेफाक से इससे मिलना हो गया, परमात्मा का शुक्र गुजार हूँ मैं तो। मेरा छोटे बच्चे का जन्मदिन था तो इससे मिलना हुआ, इसको घर ले आया, इसकी तो जान बच गई। परमात्मा सब देगा, आगे क्या पढ़ लेगा जहाँ मर्जी, हर घर पढ़ लेगा, और बहुत तरीके हैं पढ़ने के। परंतु मेरा तो निवेदन है, रॉयल डिफेंस एकेडमी है एक दिन रहोगे पछताओगे। अब इनके तो शारीरिक विकास तो रुकता ही है, रुकने के साथ घटता भी है। मानसिक प्रेशर इतना है बच्चों पे। ये कल जब इसको कंफर्म हो गया, वहाँ से इसका सामान आ गया, वापस आ गया एकेडमी से, तो उसके बाद ये कुछ कुछ हमारे फैमिली मेम्बर से, मेरे से कुछ खेलने लग गया, बात करने लग गया। कल तीन दिन बाद वहाँ से आने के तीन सात किलो वेट टूट गया एक महीने में, सात किलो वजन टूट गया।
कमजोर भी होया बताया सर आप कम सात किलो वेट है।
चालीस किलो था, इकतालीस चौंतीस किलो रह गया। इतना टॉर्चर किया बच्चे को।
तो भाई देख सकते हैं माता पिता का दर्द है ये, अपना बच्चा इन्होंने इसलिए बोला है, वो कसाई खाना इसलिए बोला है क्योंकि वहाँ पर पढ़ाई नहीं जाते, काटे जाते हैं बच्चे। और देख सकते हैं कितनी बेरहमी से बच्चे को पीटा गया है और परिवार के लोग आज इसी सदमे में है भाई बच्चा पूरी तरह से खुल जाए और खुलने की तैयारी कर कर रहे हैं, इनको साथ बातचीत करने की, और सामान मंगवा लिया, अब खुल रहा है जैसे जैसे, और कुछ बातें और भी बताने लगा है भाई क्या क्या होता है, क्या क्या और बच्चे हैं जो और।
हर दिन हर दिन कुछ ना कुछ नई बातें बताता है ये।
तो भाई ये आपके लिए ख़ास खबर है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कल फिर इकट्ठे होंगे, कई तपा, कई खापे यहाँ पर आएगी नरवाना में, रेस्ट हाउस में, वहाँ पर भी हम कवरेज दिखाएंगे। न्याय बच्चे को मिलना चाहिए, इस बच्चे का सवाल नहीं है, और भी बच्चे हैं वहाँ, और चालीस पचास बच्चे हैं, और और भी जो अकेडमी है उनको भी सीख मिलनी चाहिए। अगर और अकेडमी में इस प्रकार के कार्य होते हैं, कहीं ना कहीं वहाँ पर भी एक संदेश जाएगा, कहीं ना कहीं इस प्रकार की कोई घटना ना हो सके। तो इसको लेकर जो ये लड़ाई है अब अकेले युवान के पिता की नहीं है, सभी की है और सबने साथ मिलकर लड़नी है। कल फिर दिखाएंगे इस खबर को। सभी से निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक छोटे से बच्चे को बड़ी बेरहमी से पीटा गया। एक एकेडमी, रॉयल एकेडमी जो जींद सेक्टर सेक्टर आठ और नौ के नज़दीक है, जहां पर बच्चे को किस प्रकार से पीटा जाता है।
नौ के नज़दीक।
ये जो घटना घटी है नरवाना का एक छोटा सा बच्चा युवान के साथ घटी है। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस बच्चे को न्याय मिल सके और और बच्चे जो वहाँ पढ़ते हैं वो भी उस चुंगल से बाहर निकल सके। और भी जो अकेडमियाँ हैं इस प्रकार की जो घटनाएं करती हैं वहाँ पर भी पूरी जांच होनी चाहिए प्रशासन के द्वारा। और अपने माता पिता जो अपने बच्चों को वहाँ भेजते हैं उनको समय समय पर बच्चों को घर बुलाना चाहिए एक हफ्ते दो हफ्ते के लिए, ताकि बच्चा रिलैक्स होकर अपनी पूरी बात बता सके, किसी का प्रेशर किसी का दबाव ना हो, कोई गलत गलत कदम ना उठा सके। छोटा सा बच्चा आज युवान जो आज देख सकते हैं सात किलो वजन इसका टूट चुका है। धन्यवाद। तो वीडियो को ज़्यादा से शेयर कर देना। NG NEWS की खास रिपोर्ट।